गाइज आप में से काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स हमारी वीडियोस पर आते हैं कि मैं अपनी यूट्यूब वीडियोस बनाने के लिए कौन सा कैमरा यूज़ करता हूं। तो गाइज मैं यूज़ करता हूं कैनन का latest camera EOS R6 Mark II, जो आज हमारे पास है। और आज की वीडियो में मैं आपको इस कैमरे को डिटेल में दिखाने वाला हूं कि ओवरऑल ये कैसे परफॉर्म करता है, क्या-क्या इसमें खास फीचर्स हैं और क्यों मेरे को ये कैमरा इतना पसंद है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले इस कैमरा के अनबॉक्सिंग की, और मैं आपको ये दिखाता हूँ कि मेरे को किट में क्या-क्या देखने को मिलता है और ओवरऑल किस तरह का इसका नया डिजाइन है मार्क टू एडिशन।
मेरे पास जो R6 Mark II का वेरिएंट है वो है चौबीस एक सौ पाँच किट लेंस के साथ में। और जैसे ही आप ओपन करते हैं बॉक्स, सबसे पहले आपको देखने को मिलता है यूजर मैनुअल, जिसमें आप सब कुछ समझ सकते हैं इस कैमरा के बारे में। उसके बाद है पावर कोड, जिसको आपने इसके चार्जर के साथ अटैच करना है। चार्जर और पावर कॉर्ड बिल्कुल सेम है R6 वाला, जो आपको R6 के साथ में मिलता था, सेम R6 Mark II के साथ में मिलता है। और फिर है कैमरा की बैटरी, और ये सेम बैटरी है जो R6 में आती थी, और इसका बैकअप जो है बहुत अच्छा है, चाहे आप फोटोग्राफी करें या फिर वीडियोग्राफी करें, दोनों में बेहतरीन बैकअप है। और इनके नीचे दिया गया है लेंस हुड और कैरिंग केस। तो कैरिंग केस मेरे को बहुत अच्छा लगा। बाय चांस अगर हमें कहीं भी जाना हो और हमें सिर्फ लेंस कैरी करना हो, हम बॉडी अलग से लेके जाना चाहते हो मतलब इंडिविजुअली, तो हम इसमें ले जा सकते हैं सेफली। बहुत अच्छी जो है मेरे को चीज़ लगती है कैनन की तरफ से कि हमें साथ में मिलता है। उसके बाद गाइज आपको मिलता है स्ट्रैप, जो कि R6 Mark II branding के साथ में आता है। तो जब हम फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी करते हैं और इस स्ट्रैप को वेयर करते हैं तो बहुत ही प्राउड फील होता है कि हम R6 Mark II user है, एक बढ़िया लेवल का कैमरा यूज़ कर रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगता है वेयर करके। तो इस तरह से हमें मिलता है। उसके बाद है गाइज कैमरा और लेंस, वेल पैक्ड है। तो सबसे पहले निकालते हैं कैमरा को। वेल, मैं इसको डिटेल में आपको आगे दिखाऊंगा, बटन कंट्रोल सारे दिखाऊंगा जो भी नए आए हैं, लेकिन जो फर्स्ट इंप्रेशन है काफ़ी अच्छा है। तो जब आप पहली बार इस कैमरा का इन हैंड एक्सपीरियंस लेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। ग्रिप काफ़ी अच्छी है और बाकी ओवरऑल डिज़ाइन भी इंप्रेसिव है, चाहे बात हो बटन कंट्रोल्स की या फिर ओवरऑल इसके फर्स्ट इंप्रेशन की। चलिए अब निकालते हैं लेंस को, जो कि है चौबीस एक सौ पाँच, और ये मेरे को बहुत बेहतरीन लेंस लगता है क्योंकि ये एक ऑलराउंडर लेंस है जो हर सिचुएशन में हमारे काम आता है, चाहे हम फोटोग्राफी करें या फिर वीडियोग्राफी। और आर एफ लेंसेज की क्वालिटी तो नो डाउट बढ़िया है ही, लेकिन इस लेंस में खास बात ये भी है कि इसमें हमें स्टेबलाइजेशन देखने को मिलती है बॉडी के अलावा, यानी कि लेंस और बॉडी दोनों में ही स्टेबलाइजेशन है। चलिए अब करते हैं R6 Mark II को चौबीस एक सौ पाँच लेंस के साथ में। तो इस तरह की हमें ओवरऑल कंप्लीट किट लेंस के साथ लुक देखने को मिलती है कैनन के EOS R6 Mark II।
अब अनबॉक्सिंग के बाद अगर हम बात करें R6 Mark II के डिजाइन की, तो वैसे तो R6 Mark II almost similar है R6 जैसे, लेकिन कुछ कुछ बटन कंट्रोल्स नए आए हैं, डिजाइन में थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं।
जो प्रैक्टिकली गाइस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जब हम इस कैमरा को यूज करते हैं। अब क्या नए बटन कंट्रोल्स आए हैं, let me show you in detail.
तो R6 Mark II के डिज़ाइन में हमें मिलता है मल्टीपल बटन कंट्रोल्स का सेटअप। यहाँ पे आपको जॉयस्टिक भी मिलती है, अलग-अलग डायल्स भी मिलते हैं और इंफॉर्मेशन, फोकस बटन, सारी चीज़ें आपको कॉम्पैक्ट वे में मिलती है ताकि आप जल्दी से हर चीज़ को एक्सेस कर सके और अपना वर्क फ्लो स्मूथ कर सके। इसके अलावा जो स्क्रीन है वो भी पूरी रोटेट हो जाती है और टच स्क्रीन है, इजीली यूजेबल है। और कैमरा की टॉप साइड पर किए गए हैं कुछ बटन कंट्रोल्स में बदलाव। जो लोग बटन पहले अलग से था अब उसको शिफ्ट कर दिया गया है ऑन ऑफ स्विच के साथ में। इसके अलावा शटर स्पीड और रिकॉर्डिंग करने के लिए डेडिकेटेड डायल्स और स्विच है। और अगर आप मल्टीपल मोड्स जैसे कि शटर प्रायोरिटी या फिर अपर्चर प्रायोरिटी में जाना चाहते हैं, इस तरह के मोड्स को स्विच करने के लिए डायल अलग से दे रखा है। यहाँ पे है माउंट, जहाँ पे आप स्पीड लाइट या फिर माइक्रोफोन को माउंट कर सकते हैं। और अब Canon R6 Mark II में आपको वीडियो से फोटो, फोटो से वीडियो स्विच करने के लिए स्पेशल डेडिकेटेड स्विच दे रखा है, जहां से आप फोटोज और वीडियोस में क्विकली शिफ्ट कर सकते हैं। इसके अलावा शटर स्पीड, फोटो खींचने वाला बटन यानी कि शटर बटन और बाकी सारे डायल्स हमें कुछ इस तरह के देखने को मिलते हैं। और बात करें लेंस की, तो लेंस में हमें तीन रिंग्स मिलती है। सबसे पहली है जूम रिंग, उसके बाद है फोकस रिंग और उसके बाद है कंट्रोल रिंग, जिसमें गाइज आप मल्टीपल चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं, सेटिंग्स को कंट्रोल कर सकते हैं। कैमरा के साइड पैनल की बात करें तो यहाँ पे आपको माइक का जैक और ऑडियो मॉनिटरिंग जैक देखने को मिलता है। इसके अलावा हमें टाइप सी की कनेक्टिविटी मिलती है और मिनी HDMI port की कनेक्टिविटी देखने को मिलती है। और कैमरा के दूसरी तरफ हमें देखने को मिलता है मेमोरी कार्ड स्लॉट, जहां पे आप दो मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इन केस आपको बैकअप में मेमोरी कार्ड लगाना हो तो आप बिल्कुल लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप 4K video बना रहे हैं और आपको लगता है कि आपका एक मेमोरी कार्ड इनफ नहीं होगा, वो जल्दी फुल हो जाएगा, तो आप एडिशनल मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं और दोनों मेमोरी कार्ड में अपना डेटा जो है कैप्चर कर सकते हैं। इसके अलावा बैटरी कंपार्टमेंट हमें नीचे की तरफ देखने को मिलता है, जहां पे हम बैटरी जो है इसकी इंसर्ट कर सकते हैं और ट्राइपॉड का माउंट भी वहां पर हमें देखने को मिलता है।
चलिए अब करते हैं इस कैमरा को टेस्ट और देखते हैं ओवरऑल ये कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। एंड जो लोग इस कैमरा को फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से लेना चाहते हैं उनके लिए गाइज इस कैमरा में कई ऐसे कमाल के फीचर्स हैं जिसकी मदद से आपका वर्कफ्लो तो स्मूथ होगा ही, लेकिन गाइज आपको इस कैमरे को यूज करने में भी मजा आएगा। तो इस कैमरा में गाइज हमें 24.2 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर देखने को मिलता है। और गाइज अगर मैं आपको बताऊं ऑटो फोकस की, यानी कि अगर आप फोटोग्राफी करते वक्त ऑटो फोकस करना चाहते हैं तो इस कैमरा में हमें टोटल 1053 फोकस पॉइंट्स देखने को मिलते हैं। यानी कि गाइज अगर आप अपने फ्रेम में कहीं पे भी फोकस करवाना चाहते हैं तो या तो आप जॉयस्टिक की मदद से पूरे फ्रेम में कहीं पे भी फोकस करवा सकते हैं, अदरवाइज अगर आप टच स्क्रीन पे किसी भी जगह पे फोकस करवाएंगे टच करके तो वहां पे ये कैमरा फोकस कर लेगा, क्योंकि ये एंटायर जो है स्क्रीन एंटायर फ्रेम कवर करता है फोकस एरिया के मामले में। इसके अलावा अगर आप फुली ऑटोमेटिक जो है फोकस को यूज करना चाहते हैं तो इसमें बहुत स्मार्ट इंटेलिजेंट फीचर है फोकस करने के मामले में, जो सब्जेक्ट को ट्रैक करता है, यानी कि अगर आप ह्यूमन को ट्रैक करवाना चाहते हैं वो कर सकते हैं, या फिर अगर आप कोई भी व्हीकल को करवाना चाहे वो कर सकते हैं, एनिमल करवा सकते हैं। तो ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट को ये कैमरा ट्रैक कर सकता है। इवन आई ट्रैकिंग भी इस कैमरा में दी गई है।
तो ये कुछ फोटोज़ के सैम्पल्स हैं जिसमें मैंने अलग अलग एलिमेंट्स लिए हैं और इन फोटोज़ को देखकर आपको आइडिया हो जाएगा कि आप इस कैमरा से किस तरह की कलर साइंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या डिटेल्स, क्या शार्पनेस या फिर ओवरऑल किस तरह की इमेज क्वालिटी ये कैमरा प्रोड्यूस करता है, चाहे बात हो शार्पनेस की, चाहे बात हो कलर्स की, चाहे बात हो फोकसिंग की या फिर बात हो डेप्थ की। तो इस कैमरा से अगर आप किसी भी तरह की फोटोग्राफी करते हैं तो आप प्रो लेवल की आउटपुट निकाल सकते हैं। बाकी गाइज आपकी स्किल्स पर भी मैटर करता है और आपकी किट कौन सी है उस पर भी मैटर करता है कि आप कौन सा लेंस यूज़ कर रहे हैं और आप किस तरह से फोटोज़ क्लिक करते हैं, या फिर आप अपनी फोटोग्राफी में किस तरह की लाइटिंग टेक्निक्स को यूज़ करके अपनी फोटोज़ को इंटरेस्टिंग और प्रो लेवल की बनाते हैं।
और अगर आप गाइज नॉर्मल फोटोग्राफी के अलावा फास्ट मूविंग सब्जेक्ट की फोटोग्राफी करना चाहते हैं तो ये कैमरा हमें ऑफर करता है 40 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड की हाई स्पीड शूटिंग, यानी कि आप एक सेकंड में 40 फोटो लगातार इस कैमरा से कैप्चर कर सकते हैं। तो अगर आप बर्ड फोटोग्राफी करते हैं या फिर कोई भी ऐसी फोटोग्राफी करते हैं जहां पे बहुत ही फास्ट मूविंग एक्शन होता है, इस कैमरा की मदद से इजीली आप जो है बहुत ही शार्प फोटोज कैप्चर कर सकते हैं हाई स्पीड शूटिंग में।
तो इस कैमरा की हाई स्पीड शूटिंग टेस्ट करने के लिए मैंने अपने पेट की रन करते हुए बहुत सारी फोटोज़ ली और इन फोटोज़ में मैंने एक चीज़ बहुत अच्छे से नोटिस करी कि कैमरा बहुत बढ़िया तरीके से फोकस कर रहा था, ट्रैक कर रहा था, आई डिटेक्ट कर रहा था एनिमल की, यानी कि मेरे पेट की। और गाइज जितना भी फास्ट मूविंग एक्शन थे उसको ईजिली जो है कैमरा फ्रीज कर पा रहा था, अच्छे से कैप्चर कर पा रहा था। तो इस चीज़ में नो डाउट काफ़ी बढ़िया जो है R six Mark two perform करता है अगर आप फास्ट मूविंग सब्जेक्ट को शूट करते हैं।
और पता गाइस इस कैमरा में in body 5 axis sensor shift image stabilization भी है, यानी कि अगर आप फोटोग्राफी करते हो और आपका हाथ शेक करता है तो फिर भी आपका कैमरा स्टेबिलिटी के साथ आपकी इमेजेस को कैप्चर करके दे सकता है। अब फोटोग्राफी के अलावा गाइस अगर हम बात करें इस कैमरा में वीडियो शूटिंग की, तो इस कैमरा में जो नए फीचर्स आए ना वीडियो शूट करने के लिए वो काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। फॉर एग्जाम्पल इस कैमरा में 4K video 60 frame पर सेकंड की स्पीड पर शूट कर सकते हैं, वो भी बिना क्रॉप के। अब पहले क्या होता था, जो हम पहले कैमरा यूज करते थे उनमें जब हम 4K mode में जाते थे तो हमारी वीडियो थोड़ी सी क्रॉप हो जाती थी, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। पूरा आपको जो है फ्रेम की आउटपुट देखने को मिलेगी, कोई भी आपको क्रॉप देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा एक फीचर मेरे को बहुत अच्छा इसमें लगा कि इसके अंदर गाइस हमें जो है अब कोई भी हमें मूवी बनानी है और हम 30 मिनट से ऊपर की बनाना चाहते हैं तो हम इजीली बना सकते हैं। पहले क्या होता था, अगर हम कोई भी वीडियो बनाते थे तो वो 30 मिनट के बाद कट लग के सेकंड शॉट बन जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। मान लीजिए आपको 40, 45 मिनट्स, 50 मिनट्स की वीडियो बनानी है तो आप कॉन्टिन्यूसली रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब आपको 30 मिनट का कोई भी बैरियर देखने को नहीं मिलता R6 Mark II में, जो एक बहुत ही बेहतरीन अपडेट है।
चलिए गाइज अब मैं आपको इस कैमरा के कुछ वीडियो सैंपल्स दिखाता हूँ। तो अगर आप इस कैमरा से मैक्सिमम जूम करना चाहते हैं किट लेंस के साथ में तो 105 mm पर इतना आप जूम कर सकते हो और वापस से जूम आउट 24 mm पर कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज ये सारे शॉट मैंने 4K mode में हैंड हेल्ड शूट करे ताकि आपको बेटर आइडिया हो जाए कि इस कैमरा में इन बॉडी स्टेबलाइजेशन किस तरह से परफॉर्म करती है। तो अगर आप आउटडोर किसी भी तरह का वीडियो शूट करते हैं, इस वीडियो से आपको बेटर आइडिया होगा कि आप किस तरह के कलर्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कितनी डिटेल वीडियो में आती है, या फिर ओवरऑल जो वीडियो की क्वालिटी है वो कैसी आती है इस कैमरा से 4K mode में। और इसी तरह से गाइज मैंने अपने स्टूडियो में जिस तरह से मैं अपनी नॉर्मल यूट्यूब वीडियोज़ बनाता हूँ वो भी मैंने शूट करी, उससे भी आपको बेटर आइडिया होगा कि अगर आप कंट्रोल्ड लाइटिंग सिचुएशन में जहाँ आप खुद लाइट को मॉडिफाई करते हैं, डिज़ाइन करते हैं कि कहाँ पे क्या लाइट रखनी है, उस तरह की वीडियोस को शूट करते हैं कंटेंट क्रिएशन में, तो आप किस तरह की क्वालिटी एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस कैमरा से, इस वीडियो सैंपल से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
और इसके अलावा सिमिलरली जैसे हमें फोटोग्राफी में इन बॉडी स्टेबलाइजेशन का फीचर देखने को मिलता है, आप वही फीचर वीडियो में भी यूज कर सकते हैं। तो अगर आप हैंड हेल्ड कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, जूम करते हैं, पैन करते हैं, टिल्ट करते हैं, मतलब आप हैंड हेल्ड कुछ भी शूट कर रहे हैं, तो काफ़ी हद तक आपका जो है कैमरा आपको स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड करेगा और आपकी जो वीडियोस है वो बहुत ही स्मूथली शूट होगी। अब ये तो होगी नॉर्मल वीडियो शूटिंग की बात, लेकिन जो लोग इस कैमरा से सिनेमेटोग्राफी करना चाहते हैं, सिनेमैटिक वीडियो शूट करना चाहते हैं, उनके लिए भी इस कैमरा में बहुत कमाल के फीचर हैं। आप इस कैमरा में 180p पर स्लो मोशन वीडियो शूट कर सकते हैं और इसमें गाइस कैनन लॉग 3 HDR PQ का सपोर्ट भी हमें देखने को मिलता है। यानी कि अगर आप रो वीडियो शूट करके बाद में कलर ग्रेड करना चाहते हैं हाई क्वालिटी में, वो भी आप कर सकते हैं 4K mode में। इसके अलावा आपको स्लो मोशन का, जैसे कि मैंने आपको बताया, फीचर तो देखने को मिलता है। आप प्रिसाइजली फोकस करके बहुत अच्छी स्लो मोशन वीडियो शूट कर सकते हैं इस कैमरा में। अब जब से मैंने कंटेंट क्रिएशन शुरू करी है ना, और जब से मैंने कैनन के कैमरास यूज करने शुरू करे हैं, तब से मैंने एक चीज बहुत मिस करी थी एज ए कंटेंट क्रिएटर कि हम कैनन के कैमरा से लाइव स्ट्रीम डायरेक्ट नहीं कर पाते थे। अब गाइज वो फीचर आ चुका है इस कैमरा में। जो लोग वेब स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं, इस कैमरा में डायरेक्ट डेटा केबल लगा के अपने लैपटॉप, अपने पीसी के थ्रू लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं गाइस। अब जो गाइस मैं आपको फीचर बताने वाला हूं, ये बहुत सारे लोगों को इंप्रेस करने वाला है, स्पेशली वेडिंग वीडियोग्राफर्स के लिए। अब guys Canon R6 Mark II में हमें प्री रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिलता है। यानी कि गाइस अगर आप प्री रिकॉर्डिंग फीचर ऑन करते हैं तो आपके रिकॉर्डिंग बटन दबाने से पहले ही कैमरा कुछ सेकंड की वीडियो रिकॉर्ड करनी ऑलरेडी शुरू कर देगा और गाइस आपको पता भी नहीं चलेगा। Let's say आप वेडिंग वीडियोग्राफी कर रहे हैं और आपने रिकॉर्डिंग का बटन थोड़ी सी लेट दबाया, लेकिन आपका फ्रेम सेट था ट्राइपॉड के ऊपर, आपने फ्रेम नहीं छेड़ा था, बिल्कुल जो है स्टेज पे ही आपका फ्रेम लगा हुआ था, बिल्कुल सेट था, बट आपने रिकॉर्डिंग का बटन लेट दबाया और इतने में जयमाला सेरेमनी या फिर कोई भी सेरेमनी निकल गई, तो उस सिचुएशन में गाइस प्री रिकॉर्डिंग बहुत काम आता है। आपका मोमेंट फिर भी मिस नहीं होगा क्योंकि आपके कैमरा ने आपके रिकॉर्डिंग का बटन दबाने से कुछ सेकंड पहले ही वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर दी थी। तो आप जब प्रीव्यू करेंगे तो आपके पास वो शॉट आ गया होगा और आपको कोई भी टेंशन लेने की नीड नहीं होगी। तो प्री रिकॉर्डिंग का फीचर जब हम कोई स्पेशल मोमेंट कैप्चर करने वाले होते हैं तब बहुत ज़्यादा काम आता है और आपका कैमरा जो है आपको एक बैकअप में कुछ सेकंड की प्री रिकॉर्डिंग दे देता है आपकी वीडियो क्लिप्स में। अब हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोगों के माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि क्या अब R6 Mark II में 4K video shoot करने पर कोई भी हीटिंग इशू देखने को मिलता है या फिर नहीं। तो देखो गाइस, मेरे को इसको टेस्ट करते हुए ऑलमोस्ट 3-4 हफ्ते हो गए, बहुत पहले मेरे पास आ गया था और मैं इससे ही वीडियो बना रहा था, काफ़ी मैंने वीडियोस बनाई, लेकिन अभी तक मेरे को कोई भी 4K mode में हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। बाकी गाइज कभी भी ऐसा होता है कोई भी कैनन के कैमरा में हमें हीटिंग इशू थोड़ा बहुत देखने को मिलता है तो वो फर्मवेयर के साथ ठीक हो जाता है, बग जो होते हैं वो फिक्स हो जाते हैं, लेकिन अभी तक मेरे को कोई भी इसमें हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। मैंने इसको बाहर भी यूज़ किया, इंडोर भी यूज़ किया, लेकिन कोई भी इसमें हीटिंग इशू अब हमें देखने को नहीं मिलता। तो कैनन यूज़र के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है कि अब जो है गाइज आप बहुत बढ़िया इससे आउटडोर और इंडोर दोनों सिचुएशन में बिना किसी प्रॉब्लम के 4K video shoot कर सकते हैं। तो ओवरऑल गाइज अगर हम बात करें तो कैनन का R6 Mark II एक ऑलराउंडर कैमरा है जो आप फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोनों में यूज कर सकते हैं। अब ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ गाइज, कंटेंट क्रिएशन से पहले मैं वेडिंग वीडियोग्राफी, वेडिंग फोटोग्राफी करता था। मेरे को अच्छे से इस चीज़ का एक्सपीरियंस है कि एज ए फोटोग्राफर हमें किन फीचर्स की नीड होती है और वो सभी फीचर्स ऑलमोस्ट हमें इस कैमरा में देखने को मिलते हैं। और आज की डेट में अगर मैं कंटेंट क्रिएशन कर रहा हूँ तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें इस कैमरा में बहुत तरह के बढ़िया एडवांस लेवल फीचर्स देखने को मिलते हैं जो हमारी कंटेंट क्रिएशन में चार चांद लगा देते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें मैंने आपको बताया कि फोकस टेक्नोलॉजी एडवांस है, लिमिट अब एक्सीड हो चुकी है 30 मिनट से भी ज़्यादा, लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं और 4K video में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, स्लो मोशन वीडियोस हैं। तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो बहुत काम के हैं और प्रैक्टिकली काफ़ी बढ़िया हम इससे आउटपुट निकाल सकते हैं। बाकी गाइज आपको R6 Mark II में कौन सा फीचर सबसे अच्छा लगा, आपको ये कैमरा कैसा लगा नया जो आया है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की लेटेस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Stay tuned until next video.